नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Trade Nifty. दोस्तों, STOXKART की PROWEB ऐप की एक रिव्यू को मैं आपके साथ शेयर करके चलूँगा। देखो दोस्तों, मैं इसकी दो वीडियोस बनाकर चलूँगा। जो सबसे पहली वीडियो है ये तब जब market क्लोज्ड है, कि market क्लोज होने के बाद हम लोग इस प्लेटफॉर्म को यूज़ करके किस तरीके की रिसर्च कर सकते हैं और इसके ऐसे क्या features हैं जो मुझे पसंद आए, जिसकी वजह से मैं इसके साथ जुड़ा। दोस्तों, यहाँ पर एक इनका लिंक होता है जिसमें आप चाहो तो आप इनके पार्टनर भी बन सकते हो। और दोस्तों, उसका सबसे बढ़िया रूट ये रहता है कि सबसे पहले आप किसी चीज़ को खुद यूज़ करो, किसी प्रोडक्ट को आप खुद इस्तेमाल करो, और जब आप उसके features को अच्छे से देख लो और आप उसको features को अच्छे से समझ लो, तब आप अपने इस एक्सपीरियंस को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और रेफर एंड अर्न प्रोग्राम को ज्वाइन करो। रेफर एंड अर्न प्रोग्राम को ज्वाइन करने के बाद जब आपके अंदर कुछ क्लाइंट्स आपके पास जुड़ जाते हैं, कुछ दोस्त आपके आपके साथ जुड़ जाते हैं और वो भी आपको समझते हैं कि, और आप ये बात जानते हो कि आप उनको रिकमेंड नहीं कर रहे हैं, आप उनके साथ एक्सपीरियंस शेयर कर रहे हो क्योंकि आप कुछ बेच नहीं रहे। दोस्तों, ये एक्सपीरियंस जब पॉजिटिव रहते हैं तो फिर आप स्टेप बाय स्टेप फिर कोशिश करो आगे की तरफ मूव करने की, एक सब ब्रोकर बनने की। कोई भी जल्दबाजी कभी करनी नहीं चाहिए। अब देखो दोस्तों, हमने सबसे पहले क्या करा, इसको लॉगिन करने से पहले इसके फ्रंट पेज पर इसके दो मोड हम लोग सेलेक्ट कर सकते हैं, डे मोड और नाइट मोड, जैसा आपको कंफर्टेबल लगता हो। जैसे कि अगर हमने इसके नाइट मोड को सेलेक्ट किया तो ये नाइट मोड है, और इसके डे मोड को सेलेक्ट किया तो ये डे मोड है। तो मैंने इसके डे मोड को अभी सेलेक्ट किया हुआ है। मैं यहाँ से लॉगिन करता हूँ। सेकेंड लेवल की लॉगिन की वेरिफिकेशन आती है, तो यहाँ पर आपको वेरीफाई करना पड़ता है अपनी डेट of बर्थ को। आपने ऑथेंटिकेट कर दिया, एक सेकेंड, ठीक है जी, आपने इसको ऑथेंटिकेट कर दिया और ऑथेंटिकेशन के बाद आप पहुँच गए हो इस समय पर इनके प्लेटफॉर्म पर। बहुत ही ईजिली खुलता है। देखो दोस्तों, इसका जो होम है ये हमें market के समय पर मैं आपको दिखाकर चलूँगा कितना खूबसूरत लगता है कि यहाँ पर हमारे को दिखाई देते हैं सारे गेनर्स, सारे लूजर्स। कौन से ऐसे हैं जो 52 वीक के हाई के पास हैं, कौन से 52 वीक लो के पास हैं, इसमें मोस्ट एक्टिव सिक्योरिटीज कौन सी हैं, तो आपको यहाँ से कहीं भागना नहीं पड़ता। इनकी स्टॉक की रिकमेंडेशंस क्या हैं, कितने एडवांस हैं, कितने डिक्लाइंस हैं, और इसी के साथ में ऐसी न्यूज़ क्या हैं जो हमारे काम की हैं। उसी समय न्यूज़ फ्लैश होती रहती हैं। जैसे आप देख सकते हो इक्कीस तीन पर, मतलब रात को नौ बज के तीन मिनट पर, बाईस सत्तावन पर, मतलब रात को ग्यारह बज के सत्तावन मिनट पर ये न्यूज़ हमारे पास में सत्रह तारीख को फ्लैश हुई है। दोस्तों, स्टॉक बदल्स हो गए, यहाँ बुलेटिन का सेक्शन आ गया और आप किसी भी चीज़ को चाहोगे आप उसको एक्सपेंड करके देख सकते हो, उसी को और ज़्यादा पढ़ सकते हो। यह सब कुछ आपको अरेंज मिलता है, आपको कुछ छेड़ने की, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप market वॉच पर जाते हो देखिए market वॉच पर जाने के सबसे बड़े एक तो इनका डिफ़ॉल्ट खुल कर आ गया, वरना आप अगर चाहो तो यहाँ से भी कोई अपनी प्रोफाइल आप ऐड कर सकते हो। कोई भी प्रोफाइल, जैसे मैंने investment के नाम से प्रोफाइल बना रखी है, आप अपनी कोई भी प्रोफाइल इसके अंदर ऐड कर सकते हो। अब मैं किसी प्रोफाइल को खोलता हूँ, जैसे सपोज करिए मैंने इसी प्रोफाइल को खोला, ठीक है जी। अब ये आपके पास में प्रोफाइल मेरी, ओके, प्रोफाइल मेरी खुल कर आ जाती है। मैं यहाँ से इस प्रोफाइल को खोल लेता हूँ और ये इन्वेस्ट की प्रोफाइल को मैंने खोल लिया। तो इसके अंदर जैसे मैंने ऐड किया इंडसइंड बैंक को, तो जैसे मैं इस इंडसइंड बैंक को होवर करूंगा, मेरे पास एकदम से एक सिग्नल आ जाए कि आप इसे बाय करना चाहते हो या आप इसे सेल करना चाहते हो। मैंने कहा जी मैं इसको बाय करना चाहता हूँ। तो जब आप बाय करने पर आते हो तो आप एनएसई से खरीदना चाहते हो या आप इसे बीएसई से खरीदना चाहते हो। तो भाई मैंने इसे कहा मैं एनएसई से खरीदना चाहता हूँ। अब इसमें regular order, regular market order, stop loss, stop loss, market order, और आपके पास में सी ए, सी ए को मैंने अभी यूज़ नहीं करा है तो इसके बारे में आपसे अभी कह नहीं सकता, ठीक है। अब देखिए हमारे पास में ब्रैकेट ऑर्डर भी हम लोग चाहें तो इसका लगा सकते हैं। जैसे हमने इसके ब्रैकेट ऑर्डर को क्लिक करा, इस स्क्रिप्ट के लिए ब्रैकेट ऑर्डर अभी अलाउ नहीं है, होगा कोई रीज़न। अच्छा, और स्क्रिप्ट को चेंज करना चाहो तो यहाँ से चेंज कर सकते हो। इनकी रिकमेंडेशन भी यहाँ पर लेकर आती है कि इसमें इनकी रिकमेंडेशन बाई की है, आपकी सेल की रिकमेंडेशन है। मैं इसको भी हटा देता हूँ। दोस्तों इसके बाद हम लोग आते हैं आपके पास में market वॉच को हम किसी भी तरीके से ले सकते हैं। अब जैसे इसमें market वॉच पे हम लोग गए थे, यहाँ इन्वेस्ट, इन्वेस्ट के बाद हमारे पास nifty हंड्रेड के stocks पर अगर हम लोग आ गए तो nifty हंड्रेड के भी हम चाहें तो इसके अंदर लिख सकते हैं टॉप फिफ्टी बेस्ड वैल्यू, वैल्यू के ऊपर बेस्ड या वॉल्यूम के ऊपर बेस्ड। ये market आवर्स में हमें दिखाई देता है। या कोई स्क्रिप्ट हम ऐड करना चाहें तो वो स्क्रिप्ट भी हम इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। मोस्ट एक्टिव वॉल्यूम से या मोस्ट एक्टिव वैल्यू से, या ऑप्शन ओपन इंटरेस्ट गेनर है या कोई ओपन इंटरेस्ट लूजर्स है या प्रीमियम पर चल रहा है या डिस्काउंट पर चल रहा है फ्यूचर के साथ, प्राइस को इसने गेन किया या प्राइस को इसने लूज किया, तो इतना कुछ इसके पास में छांटने के लिए है। ये सब कुछ आपको छांट के बता देगा, आपको कुछ अलग से करने की ज़रूरत नहीं है। आप दिन भर अच्छा खासा बिजी रहते हो, मतलब आपका दिल लगा रहता है। अगर आप एनालिटिक्स पर आओगे, जो मेरे को सबसे बढ़िया पार्ट लगा वो इसका एनालिटिक्स का। लेकिन एनालिटिक्स को स्टार्ट करने से पहले एक बार मैं आपको होम सेक्शन पे लेकर आता हूँ, market वॉच पे लेकर आता हूँ और यहाँ से मैं किसी का चार्ट खोल के दिखाता हूँ जो मुझे सबसे ज़्यादा खूबसूरत चीज़ लगी। तो मैंने सपोज करो रिलायंस के चार्ट को खोल लिया और मेरे पास कंपनी की इन्फॉर्मेशन लिख कर आ गई। अब कंपनी की इन्फॉर्मेशन जैसे कि गूगल पे लिखी होती है वैसी सारी इन्फॉर्मेशन है, management कैसा है, इसकी लिस्टिंग कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन कैसी है, सब आपको पता चल जाता है। बहरहाल हम क्या कहते हैं, market वॉच पर आए वापस, हमने क्या करा, रिलायंस को क्लिक करा तो एकदम से हमने देखा कि रिलायंस के बारे में रिलायंस के चार्ट भी खुलकर आ जाएंगे। अगर आप इसको डबल क्लिक करेंगे, है ना, इसके चार्ट का जो फ्यूचर है मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, मैं एक बार वो आपको बताता हूँ जो मुझे बहुत बढ़िया लगा। देखो सबसे पहली बात तो जैसा कि बाहर की कंट्रीज़ में होता है कि चार घंटे का चार्ट, आपको चार घंटे का चार्ट चार घंटे के टाइम फ्रेम में देखने को मिलता है, ये बाहर की कंट्रीज़ में ऐसा होता है। दूसरा आप देखिए, मैं इसको पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पर, क्योंकि हम जनरली intraday के अंदर काम करते हैं। अब इसका जो बेस्ट पार्ट लगा मेरे को, मैं आपको दिखाता हूँ।
कि मैं ड्रॉ पर गया और मैंने इसके अंदर कोई चैनल ले लिए। इसके अंदर काफ़ी सारे टूल्स हैं जिनको मैं वक्त के साथ सीखूंगा तो मैं आपको बताऊंगा। अब जैसे कि मुझे दिखाई दे रहा है कि ये इस समय पर एक चैनल के अंदर है, तो मैंने क्या करा, मैंने इसके लोअर मोस्ट पॉइंट पर चैनल को मैंने सेलेक्ट कर रखा है, मैंने क्लिक करा। अब क्लिक करने के बाद ये यहाँ से मैंने क्लिक करा और मैं यहाँ से इसको ऐसे चैनल बनाना चाहता हूँ, तो मैंने यहाँ से क्लिक करके इसके लोअर मोस्ट पॉइंट से चैनल ले लिया। अब मैं इसको ऊपर की तरफ ले गया और मुझे दिखा कि ये चैनल के अंदर है। अब यहाँ पर ये किसी चैनल को अगर ब्रेक करेगा तो मैं उसमें बाय साइड या सेल साइड अपनी पोजीशन लेने की कोशिश करूंगा। अब मुझे दिखाई दे रहा है कि ये ना, ये डाउनवर्ड स्लोपिंग है। अब अगर ये डाउनवर्ड स्लोपिंग है तो ऑब्वियस सी बात है कोई चैनल होगा इसका। तो मैंने चैनल से यहाँ क्लिक करा, इसके लोअर मोस्ट पॉइंट्स को मिलाया, ठीक है जी। अब देखिए इसके बाद ये मेरा चैनल, मेरा ये चैनल खुलकर आ जाता है। ये देखिए ये मेरा चैनल बन गया। अब इसने अगर इस चैनल को ब्रेक किया तो जैसे कि अगर मैं इसको और एक्सटेंड करता, जैसे यहाँ एक्सटेंड कर लेता हूँ, ऐसे करके ले लिया, तो अगर मैं इसको और एक्सटेंड करता या मैं इसकी पोजीशन को शिफ्ट करता, कुछ भी अगर मैं कुछ करना चाहता हूँ इसके अंदर, जैसे मैं इसको ऐसे लेना चाहता हूँ फिर उसके बाद में मैं इसको और थोड़ा ऊपर लेना चाहता हूँ, तो मेरे को ये चैनल ना दिखाई देने शुरू हो जाते हैं। अब इसके बाद मैंने इसको जैसे सपोज कर लिया, अभी बिल्कुल फ्लैट हो गया है, ठीक है। अभी फ्लैट होने के बाद ये मेरे पास एक चैनल बन गया। अब in the same way मैं जैसे मैं चाहता हूँ, अब जैसे मुझे यहाँ एक चैनल दिखाई दे रहा है तो मैंने इसको तुरंत इस जगह पर क्लिक किया, इसको यहाँ क्लिक किया और यहाँ इसके साथ मैंने ये चैनल मैंने ड्रॉ कर दिया। तो मैं बहुत ईजिली, बड़े ईजिली इसकी market की रेंज पता कर सकता हूँ। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपनी लिविंग चैनल के ब्रेकआउट्स पर ही करते हैं। तो ये सब कुछ बहुत फास्ट, बहुत ही स्मूथ ड्राइंग है, मुझे कुछ करना नहीं पड़ा और कोई रॉकेट साइंस नहीं है, सब कुछ बहुत फास्ट होता चला गया और मुझे पता चल गया कि ये अपनी इस जगह से बार बार सपोर्ट ले रहा है और ये इसका रेजिस्टेंस है। इसने अगर रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट कर दिया तो लोगों के स्टॉप लॉस हिट होंगे और ये फिर उस समय ऊपर के रास्ते पर चल सकता है। और नीचे की तरफ इसने ब्रेकआउट दिया तो इसका मतलब इसके अंदर सेलिंग का प्रेशर है। इसी के साथ ऑटोमेटिकली यहाँ मेरे को वॉल्यूम दिखाई दे रहा है, इन वॉल्यूम्स को मैं बड़ा भी कर सकता हूँ, इन वॉल्यूम्स को मैं चाहूँ तो छोटा भी कर सकता हूँ। यहाँ पे मेरे प्लॉट्स हैं जिनको मैं धीरे धीरे करके अब इसको ऊपर रखना चाहता हूँ या नीचे रखना चाहता हूँ या मूविंग एवरेज वगैरह जो भी मैं लगाना चाहता हूँ सब इसके अंदर मैं लगा सकता हूँ। तो ये फीचर मुझे बहुत अच्छा लगा इसका। एनालिटिक्स पार्ट इनका मेन पार्ट है, मैं आपको अब एनालिटिक्स पर लेकर आता हूँ। देखो सर, सबसे पहली चीज़, ये जो स्कैनर है ये तो स्क्रीनर market आवर्स में काम करेगा। ये स्कैनर एडवांस और डिक्लाइन बता कर चलेगा, हीट में बता कर चलेगा, टॉप गेनर्स कौन है, टॉप लूजर्स कौन है, 52 वीक में कौन हाई पे है, कौन लो के पास है, 5% से कौन गैप अप खुला है या कौन गैप डाउन खुला है। देखिएगा स्कैनर्स देखिएगा, 5% गैप अप कौन खुला है, 5% गैप डाउन कौन खुला है, ठीक है जी। ये भी हमारे लिए बहुत काम होता है। ऐसे कौन से हैं जो वॉल्यूम टॉपर्स हैं, जो 3 दिन से लगातार पॉजिटिव है वो कौन से stocks हैं, जो 3 दिन से लगातार नेगेटिव हैं, 3 दिन से लगातार सेलिंग आ रही है, ये कौन से stocks हैं। ऐसे कौन से स्टॉक हैं जो अपर सर्किट के पास हैं, ऐसे कौन से stocks हैं जो अभी लोअर सर्किट के पास हैं।
ये करंट market सिचुएशन में। इसके अलावा बहुत इंपॉर्टेंट बल्क डील्स, मैं एक बार बल्क डील पे क्लिक करता हूँ, बहुत ही प्यारा लगता है। हमने क्या करा, हमने सपोज करो gold mine assets private limited को देखना शुरू करा कि इन्होंने इंडियाबुल हाउसिंग फाइनेंस को बाय करा है एक सौ अठारह रुपए के आसपास। हमने जस्ट डायल को देखा, किसी ने शेयर इंडिया सिक्योरिटीज ने इतनी क्वांटिटी में बाय किया इसको 340 के आसपास। ठीक है जी। सर्जेक्टिव रिसर्च capital लिमिटेड ने आईबुल हाउसिंग फाइनेंस की इतनी क्वांटिटी को सेल किया है। तो हम अगर किसी एक को, जैसे सपोज करिए गोल्ड मैन को, किसी टावर रिसर्च को, मतलब अगर हम किसी बड़े प्लेयर को ट्रैक करना चाहते हैं और हम उसी की फाइलें बनाकर चलते हैं कि ये क्या खरीदता है और ये क्या बेचता है, इसके बाइंग पैटर्न को अगर हम समझने की कोशिश करें तो हमें ना इंटरेस्ट पता चलने शुरू हो जाते हैं कि इस पर्टिकुलर प्लेयर का किस तरीके की सिक्योरिटीज़ के अंदर इंटरेस्ट है। और धीरे धीरे करके अगर हम इनके साथ वक्त बिताते हैं तो सर देखो ये छुपी हुई बाइंग होती है, ये छुपी हुई सेलिंग होती है, और हम इस बाइंग को और इस सेलिंग को जब रीड करना शुरू करते हैं तो फिर उसके साथ हमारी अपनी एनालिसिस भी हमारी हेल्प करती है। तो ये बल्क डील्स हमें तुरंत एक ही जगह पर दिखाई देती हैं। इसी के साथ में आपका वर्ल्ड इंडाइसेस कि वर्ल्ड के अंदर जो इंडाइसेस हैं वो कैसे चल के चल, कैसे चल रहे हैं, हम इसको नोट कर सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट रहती है हमारे लिए एफ I D I की एक्टिविटी। तो देखिए 16 अप्रैल को एफ I ने सेलिंग करी है इक्विटी के अंदर और डेप्ट के अंदर। डी I ने क्या करा है सर, डी I ने 17 तारीख को बाइंग करी है, 16 अप्रैल को भी इन्होंने बाइंग करी है। और म्यूचुअल फंड ने क्या करा है, तो आप यहाँ पर देखोगे कि म्यूचुअल फंड ने यहाँ पर इस जगह पर अपनी सेलिंग करी है। खरीदारी कब की थी, 31 मार्च को आपको पता चला कि म्यूचुअल फंड बाय करके चल रहे हैं। एक तारीख को आपको पता चला कि उन्होंने सेलिंग करी है, फिर उसके बाद उन्होंने हाई रेट पर इनको बेचना शुरू कर दिया। ये हमें म्यूचुअल फंड के बारे में भी पता चल गया। और ये सारी की सारी वैल्यू किसमें आपकी करोड़ के अंदर वैल्यू है कि इतने करोड़ की बाइंग या इतने करोड़ की सेलिंग चलती है। एनालिटिक्स पोर्शन पे हमें बहुत ध्यान देना होगा। जैसे माइक्रो इकोनॉमिक्स का डेटा पर आ गए हम लोग, तो हम ये देखते हैं कि हमारे फॉरेक्स रिजर्व्स अभी इस समय पर कितने हैं। daily के daily हम इसको नोट करते रहेंगे कि फॉरेक्स रिजर्व्स हमारे बढ़ रहे हैं या फॉरेक्स रिजर्व्स हमारे कम हो रहे हैं। तो फॉरेक्स रिजर्व्स बढ़ने का मतलब है कि investment इंडिया के अंदर आ रही है, फॉरेक्स रिजर्व खाली होने का मतलब है कि investment इंडिया के बाहर जा रही है। तो ये भी हमें यहाँ से देखने को बहुत अच्छा मिल जाता है। तो ऐसे भी लोग हैं जो फॉरेक्स की trading करते हैं, मतलब करेंसी के अंदर trade करके चलते हैं, तो ये डेटा उनके बहुत काम का होता है। एनालिटिक्स के अंदर ही हम बात करके चल रहे हैं दोस्तों। ये तो टूल है ही, इसके साथ में एक इनका सॉफ्टवेयर है ऑटो टेंडर, जो केवल टेक्निकल्स को स्टडी करके चलता है। तो उसके बारे में भी कभी मैं एक वीडियो बनाकर चलूंगा और मैं इसकी दो वीडियोस बनाऊंगा, एक तो ये जब market क्लोज हो गया और एक ये तब जब market ओपन होगा। दोस्तों market का टर्नओवर क्या है, तो देखिए market के टर्नओवर पर आ जाते हैं तो हमें देखने को मिलता है कि इक्विटी के अंदर इतनी बाइंग हुई है, फ्यूचर्स के अंदर इतनी बाइंग की गई है, है ना। और यहाँ पे सब आपको देखने को मिल रहा है। ये वॉल्यूम है stocks का, ये वॉल्यूम है index का कि index में इतनी बाइंग आई है, ये ओपन इंटरेस्ट है आपके पास में index का, और ये ओपन इंटरेस्ट है किसका, stocks का। तो ये आपको सब कुछ देखने को मिलता है इस जगह पर, है ना। तो यहाँ पर आप देख के चलते हैं इक्विटी में, फ्यूचर्स में, कॉल्स में, पुट्स में, options में क्या market के अंदर काम किया गया है, टोटल डेरिवेटिव्स में कितना काम किया गया है। तो ये सब कुछ आप स्टडी यहाँ से कर सकते हो।
अब देखो दोस्तों, अब एक्सचेंजेस हैं N S C future option and future option का index है, ये N S C C D S हो गया आपका, जो मतलब नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है करेंसी का। तो यहाँ पर आप देख सकते हो करेंसी के फ्यूचर्स में बाइंग है या क्या है आपका, ओपन इंटरेस्ट कितना बिल्डअप हुआ, कॉल में कितना बिल्डअप हुआ, पुट में कितना बिल्डअप हुआ। अब दोस्तों रिसर्च टूल्स के अंदर ही मैं इसमें बात करके चल रहा हूँ। हमारे पास हीट मैप आ गया, एडवांस डिक्लाइन का रेशो आ गया, पिवट वॉच हो गया। सर ये market आवर्स में दिखा कर चलूँगा, बहुत अच्छा लगेगा आपको कि जैसे कि सपोज करो इन्फोसिस है या कोई भी चीज़ है, तो आपने इस इन्फोसिस को देखा कि अब देखो इसमें भी ना अगर आप किसी चीज़ को देख रहे हो तो आपको ना कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है। आपने ओवरव्यू भी लिया, आप इसके फ्यूचर एंड ऑप्शन सेक्शन में चले गए, तो यहाँ पर आपको चार्ट्स के ऊपर इसका फ्यूचर एंड options का इस जगह पर दिखाई देगा, इसका बेस्ट है। इसके ऑप्शन चेन पर चले जाते हैं तो आपको इसकी ऑप्शन चेन भी दिखाई देती है। इसी जगह पर आप देख सकते हो कि आपके सामने इसका ओपन इंटरेस्ट में क्या चेंज आ रहा है, थीटा में क्या चेंज है, वेगा वगैरह में आप जो भी चेंजेस हैं इनको इसी जगह पर देख सकते हो। ओपन इंटरेस्ट पुट साइड में कितना डेवलप हुआ, ओपन इंटरेस्ट कॉल साइड में कितना डेवलप हुआ, ये सब हम लोग एक ही जगह पर देख सकते हैं। दोस्तों इसके ऊपर थोड़ा सा काम करना पड़ेगा। जब हम इसके ऊपर काम करेंगे, कोई कॉलम्स वगैरह एडिट करना मैंने अभी इसमें करे नहीं है, तो आप चाहो तो इसके अंदर जैसे कि स्किप की डिटेल्स, अलर्ट, सिंबल, जो आप इसमें कॉलम जो आप इसमें चाहते हो हटाना, आप वो कॉलम्स ऐड कर सकते हो। जो कॉलम्स आप डिलीट करना चाहते हो वो चाहो तो इसके अंदर ऐसे डिलीट भी कर सकते हो और आप उनको सेव भी कर सकते हो। तो हमें ऑप्शन चेन भी साथ के साथ दिखाई दी जाती है उसी स्टॉक की उसी समय पर। अच्छा, आपके अकाउंट में आपकी क्या इन्फॉर्मेशन है, आपकी क्या प्रेफरेंसेस हैं, आपने कब कब लॉग इन किया, कब आपने फंड्स को विड्रॉ किया, कब आपने फंड्स को ट्रांसफर किया। अब दोस्तों मैंने कितने फंड्स से इसको स्टार्ट किया मैं आपको दिखा देता हूँ। देखो दोस्तों छः हज़ार रुपये से मैं इसको स्टार्ट करके चल रहा हूँ। मतलब मैं आपको पता है कि मैं बहुत ही कम पैसे लगाता हूँ market के अंदर, तो मैंने इसको अभी छः हज़ार रुपये से स्टार्ट करना से स्टार्ट किया है और मैं देखता हूँ कि मैं छः हज़ार से अपने इस अकाउंट को कहाँ तक पहुँचा पाऊँगा। अब दोस्तों मैसेज बोर्ड में हम जाते हैं कि एजीएम की कब मीटिंग है, बोर्ड की मीटिंग कब है, कॉर्पोरेट की क्या एक्शन है या कॉर्पोरेट के क्या अनाउंसमेंट्स हैं, तो हम इसको भी देख सकते हैं कि जैसे एडलैब्स एंटरटेनमेंट लिमिटेड है आपके इसमें, इसने अपने लिमिटेड ने शैल बी चेंज आपके इसमें टोटल मैजिकल वर्ल्ड एंटरटेनमेंट में, इसको रीड करना चाहो तो आप इस जगह से इसको रीड भी कर सकते हो। ठीक है जी। अजमेरा रियल्टी हो गई, तो आप इसके बारे में इसको क्लिक करते ही इनका चार्ट खुल जाता है, इसके बेस्ट फाइव options आ जाते हैं, मतलब जैसे ना market वॉच एकदम आ जाती है साथ में, इसके साथ में इसमें शेयर होल्डिंग पैटर्न्स भी आ जाता है, जैसे वॉल्यूम है इसके अंदर क्या है, क्या इसके अंदर आज काम चल रहा है, डिलीवरी कितनी उठ रही है इसमें, शेयर होल्डिंग पैटर्न प्रमोटर्स की कितनी होल्डिंग है, एफ आई की कितनी होल्डिंग है, म्यूचुअल फंड की कितनी होल्डिंग है, दूसरों की कितनी होल्डिंग है। अब देखो साथ ही आपको लिख कर आ गए इसके मूविंग एवरेजेस कि पंद्रह दिन का मूविंग एवरेज कितना बता रहा है, बीस दिन के मूविंग एवरेज का कितना प्राइस है, थर्टी डेज के मूविंग एवरेज का कितना प्राइस है, फिफ्टी डेज के मूविंग एवरेज का कितना प्राइस है, सौ दिन का प्राइस कितना है, एक सौ पचास का कितना है, दो सौ का कितना है। अभी तो फिर आप खुद भी समझदार हो, अगर मूविंग एवरेजेस ऊपर की तरफ जा रहे होंगे तो ये market को ट्रेंड में ये अप है, और नीचे जा रहे होंगे तो ये नीचे की तरफ है।
तो ये सब कुछ हमें एक ही क्लिक पर देखने को मिल जाता है, कितने बायर्स हैं, कितने सेलर्स हैं, उनका बिड प्राइस कितना है, आस्क प्राइस कितना है, उनका स्पान कितना है, एक एक इन्फॉर्मेशन हमें देखने को मिलती है। कंपनी की कोई फाइनेंशियल रिपोर्ट्स हमारे को देखनी हो तो किस तरीके के सोर्स of फंड है, मतलब हमें कुछ चेंज करने की जरूरत नहीं है, हम अपनी वेबसाइट चेंज नहीं करेंगे, हम अपने अपना trading प्लेटफॉर्म चेंज नहीं करेंगे, सब कुछ यहाँ बैठकर दिन भर आप इतना बिजी रहते हो कि आपका मन लगा रहता है कि अच्छा इस कंपनी के बारे में पढ़ लेता हूँ, इस कंपनी के बारे में पढ़ लेता हूँ, क्योंकि हम रिसर्च करने के लिए किसी और जगह जाते हैं, वो सारी रिसर्च हमें एक ही जगह पर मिल जाती है। शेयर की capital कितनी है, इक्विटी की एप्लीकेशन money कितनी है, टोटल शेयर होल्डर्स का फंड कितना है, इसके अलावा कंपनी का प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट कैसा है, कंपनी के रिजल्ट्स आ रहे हैं तो कंपनी के रिजल्ट्स किस तरीके के रिजल्ट्स आ रहे हैं। अगर आप इसके ट्रेंड को एनालाइज करना चाहते हो तो इसके रेवेन्यू का ट्रेंड कैसा है, ऊपर की तरफ जा रहा है, अर्निंग बिफोर इनकम टैक्स किस तरीके की है, एबिटा कैसा है, क्वार्टरली नेट प्रॉफिट का ट्रेंड कैसा है कि पिछले क्वार्टर में क्या था, उसके पिछले क्वार्टर में क्या था, उसके पिछले क्वार्टर में क्या था। तो इजी तरीके से हम इसको स्टडी कर सकते हैं और ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है। और धीरे धीरे करके जब आप चीज़ों को ऑब्जर्व करते हो, अब जैसे कि आज के दिन का लो क्या है और आज के दिन का हाई क्या है, 52 वीक के लो से कितना ये आगे चल रहा है, 52 वीक हाई से कितना पीछे चल रहा है, इसमें इनकी रिसर्च कॉल कैसी है, इनको ये कैसा लगता है, क्या रेटिंग इसको ये दे के चल रहे हैं, और ओपन प्राइस इसका क्या था, अजमेरा के बारे में जैसे कि हमने इसको क्लिक कर रखा है। और आप यहीं पर रिसर्च करते करते आपको कहीं और जाने की जरूरत नहीं, आपका मन करता है कि आप इसे बाय करना चाहते हो, आप तुरंत ऑर्डर प्लेस करके आप इसको बाय कर सकते हो। तो दोस्तों, और वॉच लिस्ट में ऐड करना चाहते हो आप वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हो। तो जिस चीज़ से मैं सबसे ज़्यादा इंप्रेस था वो ये थी कि मुझे अपनी विंडो चेंज नहीं करनी है, सिस्टम फास्ट है और सबसे बड़ी बात है अनएक्सप्लोर्ड है, कम लोग जानते हैं तो प्रेशर बहुत कम है। तो जो भी चीज़ आपके पास में अभी इस समय पर हम लोग बेस्ट यूज़ कर सकते हैं कंपनी के एनालिसिस पार्ट को, तो मैं इसको खुद यूज़ कर रहा हूँ और मैंने इसके रिसर्च को यूज़ करके मैंने ऑर्डर्स कहीं और लिए, मैंने इसकी रिसर्च को यूज़ किया और अब मैंने इसमें छः हज़ार रुपये ऐड किए हैं और अब मैं इसमें काम करके देखूंगा और मैं आपको लाइव market में बता पाऊंगा कि किस तरीके का इसमें मार्जिन लग रहा है, किस तरीके से इसको बाय करना है या सेल करना ईजी है या मुश्किल है, या फिर आपके इसमें इनकी रिसर्च जो market आवर्स में आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से हमारी आंखों के सामने ये आती है। इसके अलावा ये फ्लैश करता रहता है व्हाट्स न्यू, जो भी कुछ नया आता है वो यहाँ फ्लैश करता रहता है। ये सेक्शन मैं आपको और दिखा देता हूँ। जैसे ही nifty 50 है और ये nifty Banknifty मैंने दो चीज़ें लगा रखी हैं। अगर मैं nifty ऑटो भी लगा देता हूँ, nifty बैंक भी लगा देता हूँ, हैंगसेंग भी लगा देता हूँ और कमोडिटीज़ भी लगा देता हूँ। अच्छा, तीन लग सकते हैं तो मैं nifty ऑटो हटा देता हूँ, nifty बैंक हटा देता हूँ, इसके अंदर एक nifty कमोडिटीज़ लगा देता हूँ, चलिए एक nifty ऑटो भी लगा देते हैं। अब देखिए अब क्या होगा, ये अपने आप, जैसे पहले nifty फिफ्टी मेरे को दिखा रहा है और अब देखिए चेंज हो जाएगा nifty ऑटो में, फिर थोड़ी देर के बाद फिर चेंज हो गया, अगला डेटा मेरे को दिखा कर चलेगा nifty कमोडिटीज़ का। तो मेरे पास ना ये भी फ्लैश हो सकते हैं, तो मैं इनको भी एडजस्ट कर सकता हूँ अपने अकॉर्डिंगली। तो दोस्तों मुझे क्योंकि इनका रिसर्च पार्ट अच्छा लगा और सब कुछ एक ही जगह पर मेरे को मिल गया, तो मुझे सबसे बढ़िया लगा कि मुझे कुछ देखने की जरूरत नहीं है। मेरी trade book क्या है, मेरी नेट पोजीशन क्या है, मेरे stocks का व्यू क्या है, मेरे फंड्स का व्यू कितना है, तो मैं किसी भी चीज़ को जाऊंगा तुरंत उस समय पर देख लूंगा। जैसे मेरे फंड्स का व्यू में डिपॉजिट अभी कितना है, लिमिट को मैंने कितना यूटिलाइज करा, कितना मैंने प्रॉफिट लॉस book किया है, मेरा एमटीएम प्रॉफिट लॉस कितना है, टोटल यूटिलाइजेशन कितनी है, एलोकेशन के लिए मैंने कितना विड्रॉ किया, अभी अवेलेबल कितना है। मैंने इसमें भी छः हज़ार रुपये ऐड किए हैं दोस्तों। मंडे से मैं इसको यूज़ करके चलूँगा इसके अंदर अपने रियल money को, और मैंने इसको अच्छे से समझने के बाद आपके साथ ही इन्फॉर्मेशन शेयर की है। मैं आपको बिल्कुल फोर्स नहीं करूंगा कि आप अकाउंट खोलो, लेकिन अगर आपको ये सब कुछ एक साथ एक ही जगह पर चाहिए तो दोस्तों नथिंग लाइक दिस है। नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका मेरा लिंक गिवन है, आप उस लिंक से अगर अकाउंट को खोलोगे मैं आपकी हेल्प करूंगा कि आपको बहुत जल्दी मैं एक पार्टनर तक इसको मूव कराने की कोशिश करूंगा और एक आपका पैसिव सोर्स इनकम का बनवाने की कोशिश करूंगा। कोशिश करूंगा, मैं आपसे कोई वादा नहीं करूंगा, बाकी आपकी खुद की मेहनत है। Thank you so much sir, all the best. मैं एक और बात कहना चाहूँगा, देखो दोस्तों, किसी भी तरीके से मैं आपको share market में कुछ भी खरीदने या कुछ भी बेचने की ना तो आपको राय देकर चलता हूँ और ना ही राय कभी किसी के काम आती है। यहाँ केवल आपका खुद का कॉमन सेंस चलता है और वो आपको खुद ब खुद आना चाहिए। Thank you so much sir, all the best.